तो यहाँ पे गेन की कहानी तो कंप्लीट हुई कि जो गेन कर रहे थे उनको तो कर दिया डेबिट, वो भी पूरे से। 18 है ना, ऐसा नहीं कि ये ये 18 बनाएगा, अल्टीमेटली इसने 18 दे दिया, पर राम को भी दिया है, कुछ मोहन को भी दिया है। अभी ना आधा काम हुआ है, क्योंकि गेनिंग यानी कि डेबिट जो करने थे उनके डेबिट के कॉलम में तो लिख दिया, ये दोनों किसको दे रहे हैं वैसे, राम और मोहन को, सेक्रीफाइस वालों को, जिन्हें हम क्रेडिट करते हैं। तो यार क्रेडिट के कॉलम में कहाँ लिखा मैंने राम और मोहन के, नहीं ना। और देखो कितना सिंपल है, इसे करवाऊंगा इंटर, आपको पता है ना दो जगह इंटर होती है, ये एक जगह कर दी डेबिट में, दिखा दिया कि सोहन दे रहा है राम को अमाउंट इतनी, हरी दे रहा है राम को अमाउंट इतनी, ऐसा कुछ। चलो आ जाओ राम के कॉलम पे आ जाओ। राम को कितना मिला, थर्टीन फाइव हंड्रेड मिला, बिल्कुल मिला है क्योंकि दिया है तो डेबिट करा होगा, इसको क्रेडिट कर दिया। थर्टीन फाइव हंड्रेड मैंने बताया था राम के कॉलम में कभी राम का नाम नहीं आएगा, क्योंकि राम के कॉलम में लिख रहा हूं अमाउंट, पता है किसका आएगा नाम, बाय। राम को किससे मिला है, ये तेरह पाँच सौ के चेक कर लो किससे मिला है, सोहन से, तो by Sohan's capital account thirteen five hundred. क्या राम को कुछ और भी मिला है कि राम के कॉलम में लिखूं मैं, क्रेडिट करूं, बढ़ाऊं इसकी कैपिटल? हाँ ये रहा, सॉरी राम है ना, राम ये रहा, ठीक है। टेन थाउजेंड रुपीज वो भी फाइव हंड्रेड, और ये मिले हैं बाय किसने दिए हैं, ये वाले दिए हैं हरी ने, क्योंकि हरी का कॉलम डेबिट हुआ हुआ है। फ्यूजन तो है इसमें, और एग्जाम में बता दो चेक कैसे करना है। राम को मेरे हिसाब से टोटल हमें कितना देना चाहिए, फिफ्टी फोर थाउजेंड। चेक कर लेना क्या टोटल फिफ्टी फोर दे रहे हो राम को या नहीं दे रहे। ये फोर आएगा यहाँ पे क्योंकि ये फोर्टी है ना, फोर, ठीक है। तो चेक कर लेना, ऐड कर लेना, फिफ्टी फोर बन जाएगा, ठीक है। देखो आप लोग खुद ही करोगे, बल्कि मजा भी है इसमें अगर आप ध्यान से समझोगे तो। देखो अब मैं बताता हूँ, मोहन को भी दे रहे थे ना, ठीक है, मोहन भी क्रेडिट, मोहन भी सेक्रीफाइस वाला, इसे भी देंगे। मोहन को कितना आना चाहिए हिस्से में, अट्ठारह हजार रुपये। पर हाँ ये मोहन जो है ना, ये कुछ तो लेगा, फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड किससे लेगा, किससे लेगा, सोहन से, ऑलरेडी लिखा हुआ है सोहन ये रहा, तो तुम्हें देख के एंटर करना पड़ेगा अमाउंट। मोहन फिर हरी से भी लेता है, तो हरी ये रहा ना, हरी वाला कितना लेगा, थर्टीन फाइव हंड्रेड। क्या ये एटीन बना रहा है? यस। बेटा आप इसे कम क्यों दे रहे हो, इसे ज़्यादा क्यों दे रहे हो, क्योंकि इसको तो ज़्यादा सेक्रीफाइस हो रहा है इस वजह से। तो यार टोटल वही बनाएगा, स्प्लिट करके लिखना है। ये है हमारा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, बस इतना ही करना है, आगे का प्रोसेस सेम है वो। अब तुम लोगों को पता है कि सर हम ना दो साइड है ना, विच इज बिगर, जो ज़्यादा होगी उसका टोटल नीचे लिखवा देंगे, वही सेम यहाँ पे लिखवाते हैं, पर ये तो ज़्यादा नहीं थी तो माइनस करके बैलेंस आ जाता है।
जो आगे की साइड कैरी डाउनवर्ड करेंगे हम, ठीक है। पर प्रॉब्लम ये है यार, बैलेंस ना फ्लक्चुएट आ जाएंगे, मतलब हमें नहीं पता क्या बैलेंस क्या आएंगे, पर हमसे क्वेश्चन में कहता है कि यार इनकी रेशियो के हिसाब से करवाओ बैलेंस। अब रेशियो का मीनिंग हो गया इनकी न्यू रेशियो के हिसाब से सेटिंग करवा दो कैपिटल की, ठीक है भाई। तो चेक करते हैं करना क्या है। मैं इतना ही करना था, टोटलिंग करेंगे जैसे करते हैं, पर रफ में करना अभी। देखो पहले क्रेडिट वाले का टोटल करके देख लो, राम का कितना आता है, कॉलम वाइज चलेंगे वर्टिकली, चार लाख। अच्छा, और ये कितना बनाएगा अमाउंट, फिफ्टी फोर, तो फोर लाख फिफ्टी फोर की हो गई क्रेडिट, ठीक है। तो राम की कैपिटल अकाउंट का मैं कर रहा हूँ टोटल, तो मेरे को फोर लाख फिफ्टी फोर मिली क्रेडिट साइड का टोटल। डेबिट वाले क्या करते हैं, यस माइनस करते हैं। एक बार बता दो कितना आएगा, फोर लाख बताओ कितना आएगा, forty two, hmm, four lakh forty two thousand. तो यार ये इसकी कैपिटल आती है मेरे पास राम की। इसी तरह से आप लोग सबकी कैपिटल निकालो। मोहन का टोटल कर लो फोर लाख फिफ्टी, अच्छा और ये कितना है एटीन, तो फोर लाख सिक्सटी एट। क्रेडिट वाली क्यों लिख रहा हूँ पहले, मुझे पता है कि हाँ भाई क्रेडिट वाली ना बड़ी होती है, डेबिट वाली जनरली छोटी होती है। तो फोर लाख सिक्सटी एट। मोहन के डेबिट पे आओ, नाइन थाउजेंड रुपीज ले लेना इससे, क्योंकि रिवैल्यूएशन पे लॉस हुआ है, कर दो इसे माइनस फोर लाख फिफ्टी नाइन थाउजेंड, यही आएगा ना, यस। चलो थर्ड, नेक्स्ट सोहन की कैपिटल चेक करते हैं। क्रेडिट में अमाउंट पड़ी हुई है टू लाख फिफ्टी की, फिर डेबिट में आ जाऊं, यार सोहन ने सिक्स थाउजेंड तो दिए ही हैं और ये भी दिए अमाउंट एटीन, एटीन और सिक्स कितना हो गया ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो टू लाख फिफ्टी में से, वैसे क्रेडिट बैलेंस इतना था पर डेबिट ना कम कर देगा इसे, ट्वेंटी फोर था ना, कितना आ जाएगा टू लाख, अ, सिक्स, और ये तुम्हारा यार ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़, ये आ रही है कैपिटल सोहन की, जो कि मैंने हरी में लिख दी गलती से। नेक्स्ट हरी की कैपिटल निकालते हैं। हरी की कैपिटल टू लाख है और डेबिट में अमाउंट आएगी हमारे पास फिफ्टी फोर, और फिर तुम्हारा हो गया ये फिफ्टी सेवन। टू लाख रुपीस में से, टू लाख रुपीस में से फिफ्टी सेवन थाउजेंड डिडक्ट कर दो, One lakh forty three rupees बच गए। कैपिटल्स तो वैसे ये आ रही है, पर क्वेश्चन में ना हमें क्या करना होता है, ये ना बड़ी अनइक्वल सी आ रही है कैपिटल। किसी की फोर लाख फोर्टी टू, किसी की कुछ अलग अलग सी अमाउंट आ रही है। हमारे क्वेश्चन की डिमांड होती है जिसे हम एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल कहते हैं कि यार इनकी कैपिटल भी ना रेशियो चेंज हुई है ना, इसलिए करवा रहा हूँ ना इतना बड़ा क्वेश्चन। कैपिटल भी रेशियो के हिसाब से कर दो, मतलब one is to two is to three is to four में रखो कैपिटल भी। फॉर एग्जाम्पल अगर इसकी एक लाख रुपए है तो इसकी दो लाख रुपए होनी चाहिए, ये ज़्यादा शेयर लेगा ना तो इसकी चार लाख रुपए होनी चाहिए। कैपिटल्स भी रेशियो में आनी चाहिए। अब यार ये चार फिगर आ रही है ना मेरे पास, तो मैं इसे रेशियो में कैसे करूं? बहुत सिंपल है, इन चारों कैपिटल को जोड़ दूंगा मैं, ऐड कर दूंगा और डिवाइड करूंगा रेशियो में, फिर पता लगा लेंगे भाई किसकी कम और किसकी ज़्यादा। भाई जिसकी ज़्यादा होगी कैपिटल फर्म के अंदर वो निकाल लेगा, तो डेबिट में लिख देंगे हम लोग, विड्रॉ कर लेगा वो। और जिसकी होगी कम, जिसकी कैपिटल कम है पर उससे लेके आनी ज़्यादा पड़ेगी क्योंकि उसकी रेशियो सेटिस्फाई करानी है मुझे, तो यार फिर वो लेके आएगा तो क्रेडिट में लिखूंगा, बढ़ानी है। बस एक छोटा सा पॉइंट और जोड़ना चाहूँगा, वो छोटा सा पॉइंट ये है कि ना कभी कभी तो कैश से लाते हैं ये लोग, कैश निकाल लेते हैं या कैश लेकर आ जाते हैं, तो तुम लोग कैश लिख देना। कभी कभी बैंक से होता है यही काम, और कभी कभी कह देगा करंट अकाउंट से करो, तो तुम्हारा क्या जा रहा है, करंट अकाउंट से ही ये क्या कर लेगा, निकाल लेगा, तो करंट अकाउंट में चले जाएगा वो पैसा। फिक्स वाली तो इक्वल हो गई ना फोर थ्री टू वन में, रेशियो में इक्वल हो गई, हाँ one is to two is to three is to four में। अच्छा, और जो ये होगा ना जो लेके आएगा वो भी करंट में लिखना, करंट से एडजस्ट कर दिया, करंट से ले आया, तो करंट कैपिटल अकाउंट के हिसाब से एडजस्टमेंट करनी है बस, कैश की जगह करंट लिख देना। मतलब ना ये वो कॉन्सेप्ट आ गया अब कि जिनकी जो भी कैपिटल है वो कैपिटल ना भाई इस रेशियो में होनी चाहिए, इसे ही हम लोग एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल कहते हैं। कैपिटल को एडजस्ट कर दो, हमें ऐसा लगता है सबसे ज़्यादा शेयर ये रखेगा प्रॉफिट का, तो यार फिर इसकी फोर्थ नंबर वाले पार्टनर की यार कैपिटल भी ज़्यादा होनी चाहिए, फोर टाइम्स होनी चाहिए एज कंपेयर टू फर्स्ट वाले की। मतलब मेरे को रेशियो में बिल्डअप करना है, कितना सिंपल है। टोटल कैपिटल निकाल दी, राम की पता है कितनी होनी चाहिए फिर कैपिटल इसके हिसाब से, फर्म की कितनी है टोटल बारह लाख सत्तर की, इस पे कितना निकालूं, वन बाय टेन हो जाएगा ये, यस वन टेंथ आना चाहिए। सेकंड वाले का टू बाय टेन और three by ten, four by ten. इस तरह से आप लोग इसे सॉल्व कर लो। One lakh twenty seven thousand चाहिए बस हमें, क्योंकि इसका शेयर भी कम है, पर इस बेचारे ने ज़्यादा इन्वेस्ट कर रखा है, तो ये चाहे तो हटा दे यहाँ से कैपिटल, पर हाँ कैश में ना लेके जाए, करंट अकाउंट में शिफ्ट कर दे, क्योंकि ये क्वेश्चन की डिमांड है। चलो नेक्स्ट वाले का ट्वाइस कर देता हूँ फिर, तो इसे कर लेना आप लोग बहुत ध्यान से। ये हो गया टू लाख ट्वेंटी सेवन हो गया, फिफ्टी फोर थाउजेंड। ये सारी कैपिटल्स आ गई, मैंने कैलकुलेटर से निकाल लिया, आप लोग अपने आप निकालना। ये स्टेप मैंने कैलकुलेटर से करा है। अब नेक्स्ट क्या करेंगे, कंपैरिजन क्रिएट करेंगे एक। देखो सिर्फ राम वाले कैपिटल अकाउंट पे आ जाओ भाई, राम ने लगा तो इतने रह गए, या फिर राम की कैपिटल माइनस करने के बाद मेरे को ये हासिल हो रही थी फोर लाख फोर्टी टू, पर नीड नहीं है इतनी क्योंकि इसका तो शेयर भी कम है। तो कंपनी कहती है यार रिमूव करना कर लो वन लाख ट्वेंटी सेवन, मतलब ये तो शायद कम, बताओ ये क्या करेगा, हटाएगा या और लगाने पड़ेंगे, ब्रॉट लेके आएगा या फिर विड्रॉ कर सकता है, विड्रॉ कर सकता है। विड्रॉ का ट्रीटमेंट बस करंट अकाउंट से शो करना है। तो आप क्या करना, राम है ना, विड्रॉ करेगा ना तो टू राम्स का करंट अकाउंट आएगा, इनके करंट अकाउंट बैलेंस आएंगे यहाँ पे, तो कितने रिमूव कर सकता है, दोनों का डिफरेंस निकाल लो, हम्म, यानी कि डेबिट में दिखा सकते हैं हम। सेकंड वाली बड़ी है ये वाली कैपिटल, और नीड हमें कम की है, तो फिर से ये विड्रॉ कर सकता है, तो ये दोनों तो डेबिट में आ गए। टू लाख ट्वेंटी सिक्स और यहाँ थ्री लाख एट्टी वन, इसे लेके आने पड़ेंगे अमाउंट, तो ये आएगा क्रेडिट का हिस्सा बनेगा। फिर ये फाइव लाख चाहिए क्योंकि भाई आप शेयर भी तो ज़्यादा ले रहे हो, पर आपका तो इस टाइम कम है वन लाख फोर्टी थ्री, तो फिर और लेके आओ क्रेडिट से। बेटा क्या करना, डिफरेंस निकाल लो कितना लेके आना है, माइनस कर लो, ये क्रेडिट में और ये डेबिट में, बाय या टू करंट अकाउंट, बस पहले इतना करो, फिर बताऊंगा कि सर वो बीडी क्या करते हैं, वो टोटल क्या करना है। सर टोटल तो इक्वल आता ही नहीं है, है ना, वो देखेंगे अभी। तो मैंने इनकी एग्जिस्टेंस कैपिटल और इनकी न्यू कैपिटल जो मैं मेंटेन करनी है as per the new ratio, उनका कंपैरिजन करा, मतलब डिफरेंस करा, तो यार दो की दो क्या मिली मेरे को, ज़्यादा मिल गई। मैंने कहा भाई विड्रॉ कर लो करंट अकाउंट से, तो राम्स करंट अकाउंट राम के कॉलम में, मोहन्स करंट अकाउंट मोहन के कॉलम में, ये सब निकालना पड़ता है मेहनत से, मतलब कि टोटल में से माइनस कर करके देखना पड़ता है कि विड्रॉ तो कि भाई आगे तो हमें ये चलानी है, ये ना वो है हमारी बैलेंस सीडी, क्योंकि आगे ये लेके चलना है। तो यार इसमें ना तुम लोग लिखोगे ब्रैकेट में बैलेंसिंग फिगर, क्योंकि माइनस प्लस करके आया है, ऐसे ही यहाँ पे भी लिखना, सेम लिख दिया मैंने। इन दोनों की क्या करनी पड़ेगी, क्रेडिट लेके आना पड़ेगा इन दोनों को।
क्योंकि यार ये ज़्यादा है और ये दो कम है। तो एक कॉलम ना मैंने अभी तक नहीं फिल करा, वो है टोटल का। आप लोग भी मत करना, पहले रफ में निकाल लेते हैं हम लोग, फिर करते हैं, क्योंकि यार ये तो फिर चेंज हो जाएगा ना। देखो टू लाख फिफ्टी अभी तक ज़्यादा था ना, टू लाख फिफ्टी लिखता, उसमें से ये माइनस करके तो आता है सीडी। पर यार अब देखो इन्हें और लेके आनी पड़ रही है, तो अब इसका टोटल ज़्यादा हैवी पड़ेगा क्रेडिट का, मतलब चेंज हो जाएगा, ठीक है, नहीं तो मैच नहीं होता। अब आप क्या करो, इतना तो फैक्ट है ना कि इनके बैलेंसेस हैं कुछ कैपिटल के, यस, जो सीडी की कैटेगरी में जाते हैं। बेटा इनकी न्यू जो कैपिटल है वो यही तो है, तो आगे जाके यही चलानी है हमें, तो आप यही लिख दो बस। वन लाख ट्वेंटी सेवन थाउजेंड चाहिए हमें, टू लाख फिफ्टी फोर आपसे चाहिए, फिर थ्री लाख एट्टी वन आपसे चाहिए अभी सोहन, और फाइव लाख एट चाहिए भाई हरी से। अब देखो टोटल का कहानी, अब क्या कहानी है, अब बहुत सिंपल है। अब ना टोटल कर लो, इनके इक्वल आने चाहिए अब टोटल, डेबिट का भी और क्रेडिट का भी। सर डेबिट क्रेडिट इक्वल कहाँ आता है, वो तो माइनस करके निकालते हैं ना बेटा। वो सारी चीज़ें फिल कर दी ना मैंने, ये माइनस करके ही आता होगा ना, सब फिल कर दिया ना, अब तो टोटल आना चाहिए, नहीं तो हम गलत कर रहे हैं। फिर कर लो इसका टोटल कितना आएगा, इसका तो वही सेम रहेगा क्योंकि कुछ लाना नहीं पड़ा इस वाले पार्टनर को, जो इसका क्या टोटल जो हो जाए चेंज हो जाए, समझ गए ना। इन्हें लाना पड़ रहा है तो इनका देखो ये और ऐड हो जाएगा अब की बार। चलो भाई इन सब के टोटल करो।
है भाई कि बैलेंस शीट मैच होनी चाहिए बस कॉमर्स वालों के लिए तो। तो बस एक ऐसी शीट जहां पर एसेट्स भी हो और लायबिलिटी भी हो। शीट का फॉर्मेट या फिर कहूँ थीम ये रहने वाली है, फिक्स एसेट्स पे कोई डेप्रिसिएशन लगा नहीं तो फिक्स ही रहने देना, करंट एसेट्स भी ऐसे ही रहने दो, ठीक है, क्योंकि रीवैल्यूड तो एक चीज हुई थी वर्कमैन कंपनसेशन क्लेम। तुम लोग प्लीज वन लाख फिफ्टी लिखना भाई अब, क्योंकि वन लाख फिफ्टी पहले तो वन लाख ट्वेंटी था, पर अब थर्टी इंक्रीज कर तो दिया, वन लाख फिफ्टी देना है ना मुझे तो, और दिए कहाँ है, इसलिए लायबिलिटी है। पता है और क्या करना, इनकी न्यू वाली कैपिटल जो जिनका टोटल आ रहा था ट्वेल्व लाख सेवेंटी थाउजेंड, वो लिखना आप कैपिटल। बेटा कुछ तो कैपिटल ये लोग निकाल लिए और कुछ लेके आएंगे। जो फ्लक्चुएशंस आई थी ना न्यू रेशियो बनाने के चक्कर में, तो कभी तो इन्हें अपनी कैपिटल और ज़्यादा लेके आनी पड़ रही थी, लेके आओगे तो वो बिजनेस का पैसा नहीं है, तो बिजनेस उसे लायबिलिटी मानता है। देखो कैपिटल लायबिलिटी में आ रही है, वैसे तो कैपिटल अपना पैसा होता है खुद का, पर क्यों आती है लायबिलिटी में, क्योंकि बिजनेस अलग है और बिजनेसमैन अलग है। तो मैंने अगर बिजनेस का पैसा दे दिया तो बिजनेस तो लायबिलिटी समझता है इसे, पर यार बिजनेस का जिस पर अधिकार होता है वो तो एसेट होता है, ये तो लेना ही लेना पड़ेगा इन दोनों से, क्योंकि इनकी तो कम रह रही थी पर इनके शेयर अच्छे खासे हैं, ठीक है, तो इनसे लेंगे तो इस पे अधिकार हो गया फर्म का। इस तो ये आएगी, देखो जो डेबिट में आएगा वो एसेट्स, ये तुम लोगों को पहले ही पता है, और जो क्रेडिट में आएगा वो लायबिलिटी, ठीक है, जनरली ऐसा होता है। तो बात क्वेश्चन एक बार खुद से जरूर ट्राई करना प्लीज।